आइए अब देखते हैं पांच बजे से पहले पांच बड़ी खबरें। डॉक्टर बिटिया से रेप और मर्डर केस को लेकर कोलकाता में बवाल जारी है। इमरजेंसी सर्विसेज में जूनियर डॉक्टर्स कल से काम पर लौट आए हैं और आज जूनियर डॉक्टर्स ने जस्टिस मार्च निकाला। स्वास्थ्य भवन से सीबीआई ऑफिस तक जूनियर डॉक्टर्स ने मार्च निकाला। डॉक्टर बिटिया से रेप और हत्या के केस में आरोपियों को सख्त से सख्त सजा देने की मांग जूनियर डॉक्टर्स ने की है। मुख्यमंत्री पद से इस्तीफे के बाद अरविंद केजरीवाल इलेक्शन कैंपेन में जुट गए हैं। अब से थोड़ी देर पहले उन्होंने हरियाणा के जगाधरी में रोड शो किया। आम आदमी पार्टी की तरफ से यहां आदर्श पाल गुजर मैदान में हैं। आदर्श पाल के लिए केजरीवाल ने रोड शो के जरिए वोट मांगा। अरविंद केजरीवाल ने रोड शो के दौरान कहा कि अगर मैं ईमानदार हूं, मेरी पार्टी ईमानदार है, तभी मुझे वोट करना।
केजरीवाल भी अग्नि परीक्षा देगा अपनी। ये लोग मेरे ऊपर आरोप लगाते हैं केजरीवाल बेईमान है, केजरीवाल भ्रष्ट है, केजरीवाल चोर है। मैंने दिल्ली की जनता को कहा मैं इस्तीफा दे रहा हूं, अगर आपको लगता है केजरीवाल चोर है मेरे को वोट मत देना, अगर आपको लगता है केजरीवाल ईमानदार है तभी मेरे को वोट देना।
बिहार सरकार में पूर्व मंत्री और पूर्णिया में RJD की विधायक रह चुकी बीमा भारती के खिलाफ बड़ी कार्रवाई हुई है। बीमा भारती के खिलाफ भिट्ठा में मौजूद घर को कुर्क कर दिया गया है। इस दौरान कई थानों की पुलिस मौके पर मौजूद रही। कोर्ट के आदेश के बाद ये कुर्की की गई है। चर्चित गोपाल यदुदा हत्याकांड में बीमा भारती के पति अवधेश मंडल और बेटे राजा मंडल आरोपी हैं। पति अवधेश ने कोर्ट में सरेंडर कर दिया है, जबकि बेटा अभी भी फरार है। तिरुपति प्रसाद में लड्डू में जानवरों की चर्बी वाले घी का इस्तेमाल करने पर घिरी वाईएसआरसीपी ने कहा है कि यह सब चंद्रबाबू नायडू और उनकी पार्टी टीडीपी की साजिश है। ऐसा इस वजह से हो रहा है ताकि चंद्रबाबू नायडू के 100 दिन की सरकार पर कोई सवाल न खड़े कर सके। जगन मोहन रेड्डी ने कहा कि टेंडर की प्रक्रिया हर छह महीने में होती है और सदियों से चली आ रही परंपरा के मुताबिक ही प्रोडक्ट की गुणवत्ता को परखा जाता है। तिरुमला देवस्थानम सैंपल लेता है और फिर पास सर्टिफिकेट जारी करता है। टीडीपी इस धार्मिक मुद्दे का राजनीतिकरण कर रही है। चंद्रबाबू नायडू ही भगवान के नाम पर पॉलिटिक्स कर सकते हैं। पटना में गंगा नदी का जलस्तर बढ़ने से बाढ़ जैसी स्थिति हो गई है। पटना के फतुआ में नदी थाना परिसर पूरी तरह से जलमग्न हो गया है। थाना परिसर में रखी गाड़ियां पानी में डूब गई हैं। जब्त गाड़ियों को तार से बांधा गया है ताकि नदी की धार में गाड़ियों को बहने से रोका जा सके।